नमस्कार आप देख रहे हैं Mobile News 24 और मैं हूनीरज कुमार और वक्त हो चुका है दिन भर के बड़ी ख़बरों का और बड़ी ख़बरों में पहले नमबर पर है CAA और NRC को लेकर चल रही चर्चाओं के बीच Border Guards बंगला देश के परमुख ने ही इसे भारत सरकार का आंत्रिक मामला बताया है साथ ही उन्होंने कहा कि दोनों देशों के सीमा सुरक्षावलों के बीच बहतर समनवे है और बड़ी ख़बरों में दूसरे नमबर पर है अमेर्की अंत्रिक्ष एजंसी नासा की महला विग्यानिक क्रिश्टीना कोच ने लगातार एक ही फ्लाइट में 288 दिन अंत्रिक्ष में बिता कर सनिवार को इतिहास रज दिया है जानकारी के मुताविक 6 फरवरी 2020 को जब वे वापस पिर्थवी पर लोटेगी तो वे अंत्रिक्ष में 328 दिन से अधिक समय बिता चुकी होगी और बड़ी ख़बरों में तीसरे नमबर पर है आज दिल्ली में ग्रिह मंत्री अमिस साह ने CRPF के मुख्याले का सिला न्यास करते हुए CRPF से कहा कि आप देश की सुरक्षा कीजे आपके परिवार की चिंता और सुरक्षा हम करेंगे इसके साथ ही साह ने कहा कि ग्रिह मंत्री बनने के बाद मैं CRPF को करीवी से देख रहा हूँ CRPF दुनिया का सबसे वरा ससस्त्रबल तो है ही साथ ही दुनिया का सबसे बहादूर ससस्त्रबल भी है और बड़ी ख़बरों में चौथे नमबर पर है JMM के कारकारी अध्धक्ष हेमन सोरेन ने आज राची के महरावाद मैदान में जारखंड के मुख मंत्री पद की सपत ली उनके साथ आलमगीर आलम रामेश्वर उम्रौफ सदानन्द भोक्ता को भी मंत्री पद की सपत दिलाई गई गुरतलव है कि 44 वर्षिये हेमन सोरेन राज्य में दूसरी बार मुख मंत्री पद समभा लेंगे और बरी ख़बरों में पांच में नमबर पर है राजस्थान की असो गहलो सरकार ने राजस्थान में जवाब दे ही कानून को लागू करने की तैयारी कर ली है और इसके तहट लोगों की सही सिकायत का समाधान 15 दिनों में कर दिया जाएगा बताया जा रहा है कि मसोदे के लिए सेवा निवरित आईएस अधिकारी राम लुभाया की अध्यक्षता में गठित कमेटी ने इसे अंतिम रूप दे दिया है और कमेटी जल्द ही मुखमंत्री को अपनी रिपोर्ट सोप देगी और बड़ी खबरों में छटे नंबर पर है भाजपा CAA के पक्ष में पूरे देश में जनजागरन अभियान चलाएगी जहां पार्टी ने यह फैसला पूरे देश में CAA को लेकर आई परतिक्रिया के चलते लिया है सुत्रों के मुताविक जनजागरन अभियान चलाने के लिए बीजेपी ने परमुख नेताओं की सूची भी तयार कर ली है और इननेताओं को अलग-अलग राज्यों की जिम्मेदारी दी गई है और बड़ी खबरों में साथ में नमबर पर है सिवसेना ने अपने मुख्य पत्र सामना के जरिये परधानमंत्री नरेंदर मोदी पर सवालिया निसान उठाया है हलाकि उन्होंने मोदी की तारीफ करते हुए लिखा कि मोदी का राष्टी अस्तर पर कोई विकल्प नहीं है इसके साथ ही यह भी लिखा कि 2019 में राहुल गांधी को विकल्प के रूप में जनता ने सुईकार नहीं किया इसलिए मोदी एकवार फिर से जवर्दस्त वोट के साथ जीत कर आए और बड़ी खबरों में आठ में नंबर प्र है कौंग्रेसी महसची प्रियंका गांधी वाडरा के पती रौवट वाडरा ने आज कहा कि प्रियंका मुझे आपकी दयालू होने और जरूरत मंद लोगों तक पहुचने के लिए आप पर गर्व है आपने जो किया वह सही था और जरूरत मंद लोगों के साथ या उनके दुख में सामिल होना कोई गलत नहीं है बाडरा ने पुर्व I.S. अधिकारी S.R. दारापूरी के परिवार के साथ प्रियंका गांधी के मिलने के बाद ये वयान दिया और बड़ी खबरों में नौ में नंबर प्र है C.A.A. को लेकर R.S.S. ने मोर्चा सम्हाल लिया है और संग इस संदर्व में अब भजपा नेताओं को नया होमवर्क दे रहा है R.S.S. ने सनिवार को पश्मी उपी के सभी केंदरों और राज सरकार के मंत्रियों, सांसदों और विदायकों की एक बैठक मेरट के संग कारियाले में बुलाई थी जहां बैठक में पश्मी उत्तरपरदे से संग के कई पदाधिकारी भी सामिल हुए और बड़ी खबरों में 10 में नमबर पर है CAA और NRC का मुद्दा भी ठंड़ा भी नहीं परा था कि अब NPR को लेकर भी विपक्षने केंदर सरकार को घेरने की तैयारी शुरू कर ली है इस बीच सप्पा के राष्टिय अध्यक्ष और UP के पुर्वसियम अखलेस यादव ने NPR को लेकर एलान किया कि ना तो वे खुद और ना ही कोई सप्पा कारकरता इस रजिस्टर को भरेगा और बड़ी खबरों में 11 में नमबर पर है बीचेपी के राष्टिय अध्यक्ष श्याम जाजू का आज पूरे धूम जहम से जन्म दिन मनाया गया जहां पूरे देश से आये बीचेपी कारकरता और पदादिकारियों ने उन्हें जन्म दिन की सुभकामनाय दी इस मौके पर दिल्ली के जंगपूरा विधानसभा छेत्र के बरिष्ट भाजपा कारकरता अखलेश चंद्र सुकला ने भी स्याम जाजू के लंबे उम्र की कामना की और उन्हें सुभकामनाय दी और बड़ी खबरों में 12 में नमबर पर है पंजाब की कप्टन अमरिंदर सरकार राजय के सरकारी स्कूलों में वर्ष 2019-20 के दोरान 11-12 कक्षा में पढ़ने वाली लड़कियों को स्मार्ट फॉन वित्रित करेगी जहां इस संबंद में राजय सरकार ने अपने नोटिवकेशन में संसोधन कर दिया है गुरत लव है कि कॉंग्रेस पार्टी की ओर से विधान सभा चुनाओ के दोरान जारी अपने मेनिफेस्टों में परदेश के युवाओं को मुफ्त मोबाईल फॉन देने का वादा किया गया था और बड़ी ख़बरों में 13 में नमबर पर है मध्य परदेश के अतिथी विध्वान नियमिती करन की मांग कर रहे हैं यह मुद्दा फिलहाल चर्चा में है और इस वीच भाजप्पा परदेश अधक्ष राकेश सिंग ने कहा कि मध्य परदेश में अतिथी विध्वान के हालात खराव हैं अतीथी विद्वान बेहाल हैं लेकिन कॉंग्रे सरकार सिर्फ और सिर्फ इस मामले पर राजनीती कर रही है और बड़ी खबरों में 14 में नमबर पर है जे एमेम के राष्टिय कारकारी अधधक्ष हेमन सौरेन ने आज जारखंड के सियमपद की सपत ले ली है जहां इस सपदगरन समारोह में विपक्ष के कई बड़े नेताओं ने हिसा लिया वहीं जारखंड के सियमपद की सपत लेने के पुर्व हेमन सौरेन ने ट्विट कर NRC और CAA को लेकर अपना पक्ष असपष्ट किया उनके मुताविक NRC लागू करने योग ये नहीं है और बड़ी खबरों में 15 हमें नमबर प्र है BSNL और MTNL के 79,000 करोर रुपए के पुनरुद्धार पैकेज के क्रियान वियान में तेजी लाने के लिए सरकार ने मंतरी समूह का गठन किया है जिसमें रक्षा मंतरी राजना सिंग, संचार, सूचना प्रोदोगी की एबम कानून मंतरी रविसंकर परसाद, ग्रिह मंतरी अमिस साह, वित मंतरी निर्मला सितारमन, रेल मंतरी प्यूस गोयल तथा केंद्रिय मंतरी धर्मेंद परधान सामिल है और बड़ी खबरों में 16 में नमबर प्र है, आईफोन मेकल कमपनी एपल नए साल में आईपैड प्रो 2020 को लांच करने की तैयारी में है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो यूजर्स को इस अगामी आईपैड में आईफोन 11 प्रो वाला ड्रिपल रियर केमरा सेट अप मिलेगा हलांकि अब तक कमपनी ने आईपैड को लेकर अधिकारिक जानकारी साजा नहीं की है और बड़ी खबरों में 17 में नमबर प्र है एक रिसर्च में कहा गया है कि यदि आप दयालू है तो आपका जीवन का लंबा हो सकता है हकिकत में भलाई करने की भावना आपको खुसी देती है और यह खुसी आपको अनेकों स्वास्थ समंधी समस्याओं से बचाती है ले तिंग जी को हरा कर यह उपलबधी अपने नाम की है और बड़ी खबरों में 19 में नमबर प्र है बॉलिवुड में काका नाम से मसहूर राजेस खन्ना का आज जन दिन है जहां इस मोके पर वॉलिवुड सितारों समेत उनके चाहने वालों ने उन्हें याद किया और जन दिन की सुभकाम नहें दी राजेस खन्ना ने अपने अभी नई कैरियर की सुरुवात चेतन आनंद की फिल्म आखरी खत से की थी और बड़ी ख़वरों में 20 में नंबर पर है सूपर अश्टार अजे देवगन के फैंग उनके अपकमिंग मूबी ताना जी का वेसवरी से इंतिजार कर रहे हैं इस बीच इस फिल्म का डायलोग प्रोमो सामने आया है जिसे लोग काफी पसंद कर रहे हैं आपको बता दें कि अजे देवगन के लिए यह फिल्म बहुत खास है क्योंकि ये उनकी 30 साल के फिल्म सफर की 100 मी फिल्म है जो 10 जन्वरी को रिलीज होगी तो ये थी दिन भर के बड़ी खबरें और ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लिजे और सब्सक्राइब बटन के साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है घंटी है उसे भी दबा दिजे ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप रह सके अपडेट